श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, पितृपक्ष उनतीस सितंबर से शुरू होने वाला है और पितृपक्ष के पहले आने वाली ये एकादशी बहुत ही ज़्यादा खास होती है, परिवर्तनी एकादशी। देखिए, आज 25 सितंबर को भी परिवर्तनी एकादशी है और कल 26 सितंबर को भी परिवर्तनी एकादशी है। तो देखो, एकादशी इस बार दो दिन है। कल वाली जो एकादशी है उस दिन आपको बहुत ही प्यारे से उपाय करना है, क्योंकि ये भौम एकादशी है जो कि मंगलवार के दिन पड़ी है। और, और इसी एकादशी पर करने वाले तीन विशेष उपाय के बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। देखो, सबसे पहला जो उपाय होगा, तुलसी जी की लकड़ी का विशेष उपाय होगा, जिससे आपके घर के सारे रोग दूर हो जाएंगे। दूसरा जो उपाय होने वाला है वो आपके कर्जों को दूर करने वाला है, पैसों की समस्याओं को दूर करने वाला है, मात्र एक लौंग से। बहुत प्यारा सा उपाय है। और तीसरा जो उपाय है वो आपको हल्दी और काले तिल से आपके कष्ट, संकट, बाधा को दूर करने वाला है। तो देखो, आज के इस पूरे वीडियो में तीन बहुत ही सुंदर से प्यारे से उपाय के बारे में हम आपको बताएंगे। ये तीनों उपाय पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा। लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ज़रूर लिखें। देखिए, कल जो परिवर्तनी एकादशी है वो जीवन में विशेषकर परिवर्तन लाती है। इस दिन भगवान विष्णु करवट बदलते हैं। चौमासे में, चातुर्मास के इन पाँच महीने में से ये जो परिवर्तनी एकादशी है, इस दिन प्रभु अपनी करवट बदलते हैं। और इसीलिए जिस प्रकार से वो करवट बदलते हैं, उसी प्रकार से हमारे जीवन के भी जो कष्ट हैं वो खत्म होकर के सुख की ओर प्रस्थान करते हैं, अगर हम कुछ उपाय करते हैं तो। तो देखो, कल परिवर्तनी एकादशी है, जलझूलनी एकादशी है जिसे कहते हैं, पद्मा एकादशी भी इसे कहते हैं। और इसी एकादशी पर, मंगलवार की एकादशी पर आपको ये उपाय करना है। देखो, सबसे पहला उपाय, यदि आपके घर में बहुत ज़्यादा रोग है, किसी भी व्यक्ति को बार-बार रोग हो जाता है और आप रोग से परेशान हो गए हैं, घर में कोई भी व्यक्ति है जो रोग ग्रसित व्यक्ति है, उसके लिए ये उपाय कर सकते हैं। देखो, वैसे तो ये उपाय आपको दो प्रकार से करना चाहिए, ठीक है, समझना किस प्रकार से करना है। ये उपाय करना है तुलसी जी की लकड़ी से। तुलसी जी की लकड़ी लेना, ठीक है, और उसको क्या करना, थोड़ी सी लकड़ी लेना, एक दो पाँच जितनी मिल जाती है उतनी लकड़ी आप ले लेंगे। और एक मग्गा लेना, जल का मग्गा लेना, और उस मग्गे के अंदर तुलसी जी की जो लकड़ी है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए इस लकड़ी को घुमा देना। और उसके बाद ये जो जल है, इस जल को बाल्टी में डालना और उसके बाद इस जल से उस रोग ग्रसित व्यक्ति को स्नान करना चाहिए। जो भी व्यक्ति एकादशी के दिन, और वो भी ये परिवर्तिनी एकादशी के दिन इस प्रकार से स्नान करता है, उसके रोग, उस व्यक्ति के रोग दूर होते हैं, उस, उसके कष्ट जो हैं वो दूर होते हैं। तो देखो, लकड़ी तुलसी जी की होनी चाहिए, और ये जो लकड़ी है वापस से आप इसे तुलसी जी के नीचे वापस से रख करके आ सकते हैं। लेकिन एकादशी के दिन आप तुलसी जी को स्पर्श नहीं कर सकते। तुलसी जी की लकड़ी अगर आपके पास घिरी हुई पड़ी है तुलसी जी के वहाँ पर क्यारे में आसपास, तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं या पुरानी तुलसी जी की लकड़ी का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। लेकिन आज के दिन आप तुलसी जी की लकड़ी को तोड़ नहीं सकते। तो अब आपको क्या करना है, विशेषकर इस बात का ध्यान रखना, आपको क्या करना है, तुलसी जी की जो मिट्टी है ना, तुलसी जी की मिट्टी आपको लेनी है, ठीक है। तुलसी जी की मिट्टी आप वहाँ से गमले में से निकाल लेना और उसके बाद एक जो मग्गा है आपका स्नान करने वाला मग्गा, उसके अंदर जल भरना, उसके अंदर तुलसी जी की मिट्टी मिलाना और साथ में एक चुटकी हल्दी मिलाना और उसके बाद जो भी रोगग्रसित व्यक्ति है उसे आज के दिन इस परिवर्तनी मंगलवार की परिवर्तनी एकादशी, देखो परिवर्तन हमारे जीवन में रोग से हम दूर हो जाएं, ऐसा परिवर्तन अगर आप चाहते हैं ना तो आपको ये उपाय करना चाहिए। अगर आपके कष्ट जो है समाप्त होकर के सुख की ओर जाना चाहते हैं तो आपके जीवन में भी परिवर्तन आए, इसलिए आपको ये उपाय करना है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए आपको स्नान करना है और आपके सारे रोग दूर हों ऐसी आपको कामना करना है और इस मिट्टी और हल्दी वाले जल से आपको स्नान करना है। देखो तुलसी जी की लकड़ी मिल जाती है तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन नहीं मिल पाती है तो तुलसी जी को स्पर्श तो आप बिल्कुल भी नहीं करोगे आज के दिन, तो आप हल्दी और मिट्टी से स्नान कर सकते हैं। ये ये हो गया पहला उपाय। अब हम बात करते हैं दूसरे महा उपाय की। अगर आपके जीवन में बहुत ज़्यादा कर्ज की स्थिति बनी हुई है, बहुत ज़्यादा संकट है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, आ, मतलब बार बार लोन लेना पड़ जाता है, बार बार किसी से मांगने पड़ जाते हैं, उधारी जो है वो ख़त्म नहीं हो रही है, तो आपको ये उपाय करना चाहिए आपके संकट बाधा को दूर करने के लिए। देखो आ, मंगलवार की एकादशी के दिन आपको लेना है लाल चंदन, थोड़ा सा पिसा हुआ लाल चंदन लेना, साथ में लेना तांबे के पात्र के अंदर जल, आ गई आपको बात समझ में, और उसके साथ में लेना मात्र एक फूल वाली लौंग, ठीक है। ये फूल वाली लौंग और ये तीनों चीज़ लेकर के आपको जाना है आज के दिन भगवान शिव के मंदिर में। देखिए सुबह से लेकर के शाम तक, रात्रि तक, जब आपकी इच्छा हो तब आप ये उपाय कर सकते हैं। पूरे दिन एकादशी तिथि मान्य होगी। देखो करना क्या है, आपको लाल चंदन आपके सीधे हाथ में लेना है, इसके अंदर थोड़ा सा पानी मिला देना, ठीक है, तो पेस्ट के रूप में हो जाएगा। और इसी लाल चंदन से आपको मंगलवार के दिन लाल चंदन आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर पूरा आपको लेपन कर देना है, ठीक है। देखो लाल चंदन का लेपन करने से विवाह संबंधित परेशानियां भी दूर होती है अगर आप मंगलवार के दिन करते हैं तो। पूज्य गुरुदेव ने ये उपाय बताया है विशेषकर आपके धन संबंधित परेशानियों को दूर करने के लिए, कर्ज को दूर करने के लिए। तो लाल चंदन आप जब लगाओगे तब आपको वटकेश्वर महादेव का नाम लेना है। आ गई आपको इतनी बात समझ में। पूरा लाल चंदन का लेपन कर देना। अब जो तांबे का पात्र है जिसके अंदर जल है उसके अंदर आपको एक फूल वाली लौंग आपको डाल देना है। और उसके बाद अब ये जो फूल वाली लौंग है ना, देखिए अब आपको क्या करना है, इसी फूल वाले लौंग के जल से आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर अभिषेक करना है वटकेश्वर महादेव के नाम से। जो लाल चंदन आपने अर्पित करा है ना, लाल चंदन के ऊपर ही पूरा जल आपको अर्पित कर देना है वटकेश्वर महादेव के नाम से। जो भी व्यक्ति ये उपाय करता है उसके जीवन से, उसके घर से जो भी कर्ज की स्थिति बनी हुई है वो सब कर्ज जो है वो दूर होना शुरू हो जाता है। तो ये भी उपाय कल मंगलवार की एकादशी पर आप कर सकते हैं ताकि आपके जीवन में भी कुछ परिवर्तन आए। देखो ये हो गया दूसरा उपाय। अब हम बात करते हैं तीसरे और अंतिम उपाय की। ये उपाय तो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। देखो आपको क्या करना है, एकादशी है, ठीक है, और एकादशी की तिथि के दिन भगवान विष्णु का जो वास होता है वो होता है केले के वृक्ष में, वो होता है पीपल के वृक्ष में। करना क्या है, आपको लेना है एक चुटकी हल्दी। हल्दी जो होती है वो सौभाग्य को बढ़ाती है और हल्दी भगवान विष्णु को बहुत ज़्यादा प्रिय है। साथ में लेना है काले तिल। काले तिल जो होते हैं वो भगवान विष्णु के पसीने से उत्पन्न हुए हैं। काले तिल जो होते हैं वो आपके कष्ट कर्ज को दूर करते हैं। तो काले तिल के दाने आपको लेना है, कुछ दाने आपको काले तिल के लेना है और एक चुटकी हल्दी लेना है, ठीक है। साथ में तांबे का पात्र लेना, उसके अंदर आपको जल भरना है, ठीक है। एकादशी की तिथि के दिन देखो ये पितृ पक्ष के पहले वाली एकादशी है, इसीलिए ये पितरों को भी प्रसन्न करती है। ये पात्र के अंदर हल्दी डाल देना है, काले तिल डाल देना है और ये जल जो है पीपल के पेड़ में आपको अर्पित करना है। आज के दिन आपको पीपल के पेड़ को छूना नहीं है, दूर से ही आपको अर्पित करना है, जड़ में आपको अर्पित करना है। देखिए जब आप अर्पित करेंगे तब आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय का ग्यारह बार आपको जप करना है। उसके बाद ओम पितृ देवताय नमः का आपको तीन बार जप करना है। बस इतना सा उपाय करना है, इससे आपके पितृ भी प्रसन्न होते हैं और आपकी जो भी कर्ज की समस्या है, जो भी जीवन में संकट है, बाधा है, उन्हें दूर करने की आपको प्रार्थना करनी है। तो देखो आज के इस वीडियो में हमने आपको तीन महा उपाय बताए हैं जो कि आप कल के दिन कर सकते हो। तीनों में से जो उपाय आपको लगता है कि जो आपके संकट से जुड़ा हुआ, आपकी परेशानी से जुड़ा हुआ है, वो उपाय कर सकते हैं। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में एक बार पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर।